Hello friends, welcome to YouTube channel tips and tips. सबसे पहले हम बात करेंगे प्री नर्सरी टीचर्स की। हिमाचल में आउटसोर्स पर भर्ती होंगे प्री नर्सरी टीचर्स। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मिलेंगे तीस फीसदी पद। हिमाचल के सरकारी स्कूलों में भर्ती किए जाने वाले प्री नर्सरी टीचर्स आउटसोर्स के आधार पर रखे जाएंगे। ये सुझाव प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से आए ड्राफ्ट में दिया गया है। ये ड्राफ्ट शिक्षा सचिव कार्यालय को मिल गया है और आने वाले दिनों में चर्चा के बाद इस पर फैसला होगा। अंतिम निर्णय कैबिनेट में लिया जाएगा और उसके बाद ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। राज्य में चार हज़ार से ज़्यादा स्कूलों में प्री नर्सरी टीचर भर्ती किए जाने हैं। समग्र शिक्षा अभियान की प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड से मिली मंजूरी के मुताबिक चार हज़ार सात सौ सतासी प्री प्राइमरी टीचर नियुक्त होने हैं। शिक्षा विभाग की ओर से दिए गए ड्राफ्ट के अनुसार ये नियुक्तियां आउटसोर्स आधार पर फिक्स सैलरी के तहत की जाएंगी। वेतन भी दस हज़ार रुपये प्रति माह सुझाया गया है। इन पदों में से सत्तर फीसदी सीधी भर्ती के जरिए भरे जाएंगे, जिनमें D L Ed, N T T और डी ई सी ई को पात्रता दी जा रही है। शेष तीस फीसदी पद आंगनबाड़ी वर्करों को प्रमोशन कोटा के तहत दिए जा रहे हैं, लेकिन इसमें शैक्षणिक योग्यता, प्रशिक्षण, अनुभव और उम्र की पात्रता अभी तय होनी है और इसके लिए महिला एवं बाल विकास विभाग से फिर से बैठक हो सकती है। शिक्षा विभाग की ओर से आए ड्राफ्ट में नर्सरी टीचर ट्रेनिंग के लिए दो साल का डिप्लोमा पात्रता की सूची में डाला गया है। प्रारंभिक शिक्षा विभाग का कहना है कि एन सी टी ई के दो हज़ार चौदह के प्रावधानों के अनुसार ये व्यवस्था की गई है। हालांकि राज्य में एक साल डिप्लोमा वाले एन टी टी टीचर भी बहुत हैं, लेकिन इनको फिलहाल इसमें शामिल नहीं किया गया है। एक और दुविधा उम्र की पात्रता को लेकर है। इस भर्ती में विभाग की ओर से आए ड्राफ्ट में पैंतालीस साल की लिमिट रखी गई है। हालांकि इन सभी प्रावधानों में सरकार के स्तर पर बदलाव हो सकते हैं और अंतिम निर्णय भी कैबिनेट ने लेना है। प्रारंभिक शिक्षा विभाग के निदेशक पंकज ललित ने बताया कि समग्र शिक्षा अभियान के स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर के साथ चर्चा के बाद ड्राफ्ट सरकार को सौंप दिया है। पे कमीशन से पहले फिर एक हज़ार करोड़ का लोन। हिमाचल सरकार ने नया वेतन आयोग लागू करने से पहले एक हज़ार करोड़ का लोन लेने का फैसला लिया है। वित्त विभाग की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार पाँच सौ पाँच सौ करोड़ की दो किस्तों में ये लोन लिया गया है और इसे डेवलपमेंट लोन की संज्ञा दी गई है। हालांकि इसका इस्तेमाल पे कमीशन के भुगतान में किया जाएगा। लोन की राशि चौबीस जनवरी को सरकार के राजकोष में आ जाएगी। एक फरवरी को राज्य सरकार ने पे नए पे कमीशन के हिसाब से दो लाख सरकारी कर्मचारियों का वेतन अदा करना है।
गौरतलब है कि वित्त विभाग ने इस साल शुरू की तीन तिमाहियों में बहुत कम लोन उठाया है। यदि दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक की लिमिट देखें तो भी राज्य सरकार के पास अढ़ाई हज़ार करोड़ का लोन लेने की लिमिट बाकी थी, उसी में से ही अब ये लोन लिया जा रहा है। अभी राज्य सरकार को पेंशनरों को भी नए पे कमीशन के हिसाब से भुगतान करना है, लेकिन नए पेंशन रूल्स क्योंकि अभी फाइनल हुए नहीं हैं, इसलिए इस भुगतान में अभी थोड़ा समय है। हिमाचल प्रदेश में संयुक्त कर्मचारी महासंघ का गठन। अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ के दो समानांतर धड़ों के बाद प्रदेश की कर्मचारी राजनीति में एक तीसरे संगठन का उदय हुआ है। पंद्रह विभागों के राज्य संगठनों ने साझा मंच पर आते हुए संयुक्त कर्मचारी महासंघ का गठन किया है। चुनावी साल में संयुक्त कर्मचारी महासंघ के गठन से साफ है कि कर्मचारियों की वेतन विसंगतियों के साथ साथ उनके और मुद्दों व पेंशन भोगियों की जंग भी ये संगठन लड़ेगा। बैठक में वीरेंद्र चौहान के नेतृत्व में संयुक्त कर्मचारी महासंघ के गठन का फैसला लिया गया। नए संगठन के महामंत्री का दायित्व हीरा लाल वर्मा तथा वित्त सचिव का दायित्व खेमेंद्र गुप्ता और चीफ एडवाइज़र के पद पर विनोद कुमार को सौंपा गया। चीफ पैटर्न का दायित्व एच आर टी सी के सभी कर्मचारी संगठनों के प्रमुख प्यार सिंह को दिया गया और पैटर्न का दायित्व शिक्षा विभाग के वरिष्ठ और राजकीय अध्यापक संघ के सलाहकार सरोज मेहता को दिया गया। बैठक में निर्णय लिया गया कि सभी बड़े विभागों को उपाध्यक्ष के पद का दायित्व दिया जाएगा। बाकी आने वाले समय में ये पता चल जाएगा कि ये संगठन हिमाचल प्रदेश के कर्मचारियों के हितों की सुरक्षा के लिए क्या कदम उठा पाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं जल्दी ही एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and take care. और साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।